आमतौर पर नए साल का स्वागत लोग जश्न और पार्टी से करते हैं, लेकिन madhyapradesh के बैतूल के जिला अस्पताल में नए साल पर कुछ अनोखा नजारा देखने को मिला। बैतूल के जिला अस्पताल में एक महिला डॉक्टर ने अपने स्टाफ के साथ शिशु वार्ड को गुब्बारों से सजाया और बीमार बच्चों को बिस्किट, चॉकलेट और बलून्स वितरित किए। बैतूल जिला चिकित्सालय की blood bank incharge Ankita Shite ने अपने स्टाफ के साथ जिला अस्पताल के शिशु वार्ड के बच्चों को खुशी बांटने के उद्देश्य से पूरा वार्ड बलून से सजाया। साथ ही बच्चों को खाने के लिए बिस्किट और चॉकलेट भी दिए। इस दौरान डॉक्टर अंकिता ने बताया कि इस वार्ड में बयालीस बच्चे भर्ती हैं और बच्चों को भी नया साल मनाने का मौका मिले, इसीलिए यह आयोजन किया गया है।
आ, पहले तो आप सबको नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आज हमने जिला चिकित्सालय में जो ब्लड बैंक है वहाँ का स्टाफ और हम जाके आज बच्चा वार्ड में सुबह हम लोगों ने सारे बच्चों को, जितने सीकल सेल एनीमिया थैलेसीमिया से पीड़ित बच्चे हैं, उन लोगों को हमने चॉकलेट्स और बिस्किट्स और बलून्स दिए और उनके माता पिताओं को आश्वासन दिया कि आप खुश रहिए, आपका बच्चा बहुत स्वस्थ और जल्दी अच्छा हो जाएगा। और साथ में ही आज हम लोगों ने एक दिन पहले उनका बच्चा वार्ड पूरा अच्छे बलून से डेकोरेट कर दिया था, ताकि जो बीमार बच्चे हैं उनको भी लगे कि नववर्ष है और उन्हें भी खुश रहने का हक है। साथ में हमारे स्टाफ ने आज पूरा ब्लड बैंक बलून से डेकोरेट किया और जितने हमारे यहाँ रक्तदाता आज जो आ रहे हैं, ताकि उनको भी अच्छा लगे कि हम भी कुछ समाज के लिए कुछ कर रहे हैं और हमारा बहुमूल्य रक्त देके।
JSR times के लिए बैतूल से शशांक सोनकपुरिया की रिपोर्ट।